चलिए आप सारे विद्यार्थियों को आपका अपना यूट्यूब चैनल आरोही विनर पॉइंट में स्वागत है। तो बाबू हम लोग आज पढ़ने जा रहे हैं RS Aggarwal Navin ankganit। तो चलिए हम लोग सीधे चलते हैं। आप जो हम जो, जो टॉपिक जो स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है साधारण ब्याज एसआई। तो चलिए हम लोग सीधे बात करते हैं। सवाल संख्या पहला, आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा कि सवाल संख्या पहला आपसे क्या कह रहा है। देखिएगा सवाल संख्या पहला है जो आपसे कह रहा है मेरे मित्रों, बोल रहा है कि दस हजार रुपये का छः प्रतिशत वार्षिक दर से, छः प्रतिशत वार्षिक दर से नौ महीने का साधारण ब्याज क्या होगा बाबू। तो आपका साधारण ब्याज का जो फार्मूला होता है, जो क्या होता है मेरे मित्रों, है ना, ब्याज का फार्मूला होता है जो क्या होता है, मूलधन गुणे दर गुणे समय और बटा में क्या होता है मेरे मित्रों, सौ होता है। मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा में क्या होता है आपका, सौ होता है। अब देखिए बाबू आपका मूलधन कितना दे चुका है, आपका दस हजार दे चुका है मेरे मित्रों। कितना दे चुका है आपका मूलधन, दस हजार रुपया दे चुका है। आपका दर कितना है, छः छः प्रतिशत वार्षिक दर से। कितने वर्ष में समय है आपको, नौ महीने का समय दिया है। नौ महीने कहने का मतलब हो जाएगा नौ बटा बारह, नौ महीने कहने का मतलब हो जाएगा नौ बटा बारह, नौ बटा बारह, नौ बटा बारह और बटे में क्या हो जाएगा बाबू, आपका सौ हो जाएगा। चलिएगा ध्यान दीजिएगा, ये दो सुना से दो सुना मैंने कटवा लिया हूँ और मैं देख पा रहा हूँ कि छः से आपका बारह दो बार में कट गया और यहाँ पे आपका सौ बच चुका है, दो से ही सौ है जब कितने बार में कट जाएगा, पचास बार में कट जाएगा। और आपका जो क्वेश्चंस का आंसर निकल के आ जाएगा नौ पच्चीस पैंतालीस, यानी कि साढ़े चार सौ आपका क्वेश्चंस का क्या हो जाएगा मेरे मित्रों, आंसर हो जाएगा। यानी कि साढ़े चार सौ रुपये आपका क्या निकल के आ गया, ब्याज निकल के आ गया, जो आपका ऑप्शन नंबर ए है मेरे मित्रों। ऑप्शन नंबर क्या है बाबू, ए है। तो चलिएगा ध्यान देंगे सवाल संख्या दूसरे पे, आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा और प्रश्न को सीखिएगा। दूसरा क्या कह रहा है, आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा। सवाल संख्या दूसरा बोल रहा है कि साधारण ब्याज के किस वार्षिक दर से तीन वर्षों में पैंतालीस सौ रुपया का मिश्रधन चौवन सौ रुपया हो जाएगा, है ना। तो पैंतालीस सौ रुपया का मिश्रधन, तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि मूलधन और ब्याज का रेशियो लिखना है। चूंकि दर निकालना है, दर या समय निकालना हो तो मूलधन और ब्याज का क्या लिखेंगे, रेशियो। तो मूलधन कितना दे रखा है आपको, पैंतालीस सौ रुपये, है ना। पैंतालीस सौ रुपया का तीन वर्षों में कितना हो जाता है आपका, चौवन सौ रुपया हो जाता है। हो जाता है कि मतलब क्या हो जाएगा वो मिश्रधन हो जाएगा। तो बताइए पैंतालीस सौ रुपया था, हो गया है चौवन सौ रुपया, इसका मतलब ब्याज कितना निकल के आ जाएगा, सौ निकल के आ जाएगा, नौ सौ निकल के आ जाएगा। ब्याज कितना निकल के आ जाएगा मेरे मित्रों, नौ सौ रुपया निकल के आ जाएगा। और यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि पैंतालीस से नौ सौ कितने बार में कट जाएगा, बीस बार में कट जाएगा। हमसे क्या पूछा है, दर पूछा है ना, तो कितने वर्ष में हो गया था ये, तो तीन वर्षों में, तो तीन सौ इसमें भागा मार दीजिए तो आपका दर निकल के आ जाएगा छः पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत का निकल के आ गया, दर निकल के आ गया, जो आपका क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा छः पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत आपका दर निकल के आ गया। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सारे विद्यार्थी के क्वेश्चन बिल्कुल समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं दूसरा क्या कह रहा है, आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा। सवाल संख्या तीसरा आपसे कह रहा है किसी धन का तीन सही एक बटा तीन प्रतिशत वार्षिक दर से पाँच वर्षों में मिश्रधन सात हजार हो जाता है। पाँच वर्षों में मिश्रधन कितना हो जाता है, सात हजार रुपया हो जाता है। कितना प्रतिशत वार्षिक दर से, तीन सही एक बटा तीन प्रतिशत वार्षिक दर से पाँच वर्षों में मिश्रधन कितना हो जाता है आपका? सात हज़ार हो जाता है। तो मिश्रधन के तुलना मिश्रधन से निश्चित राशि में क्या दे रखा है आपको? मिश्रधन दे चुका है। तो मिश्रधन के तुलना मिश्रधन से आपको कर देना है। अब इसी बात को हम लोग बढ़ेंगे तो इसका मतलब इसका फ्रैक्शन वैल्यू कितना हो जाएगा मेरे मित्रों? एक बट्टा तीस हो जाएगा। एक बट्टा क्या हो जाएगा? तीस हो जाएगा। ये बताइए, ये तीस हज़ार आपका क्या है बाबू? आपका मूलधन है और ऊपर का एक है जो क्या है आपका बाबू? ब्याज है। जो ये ब्याज है जो कितने साल के लिए है? ब्याज एक साल के लिए आपका ब्याज एक रुपया है मेरे मित्रों। तो बताइए पाँच साल का ब्याज आपका कितना हो जाएगा? तो पाँच रुपया आपका ब्याज हो जाएगा और तीस रुपया आपका मूलधन है। बताओ मिश्रधन कितना हो जाएगा? पैंतीस। तो मिश्रधन की तुलना मिश्रधन से, मिश्रधन की तुलना मिश्रधन से आपसे क्या निकालने के लिए बोला है? आपसे ब्याज निकालने के लिए बोला है। तो ब्याज कितना है बाबू? हाँ सॉरी, आपसे मूलधन निकालने के लिए पूछा है तो मूलधन से गुना करा लीजिए, मूलधन से गुना करा लीजिए। तो मैं देख पा रहा हूँ कि सर ये आपको पैंतीस से दो सौ बार में कट जा रहा है, दो सौ में मैं तीस से गुना करा रहा हूँ तो मेरा छः छः हज़ार आपका क्वेश्चन का क्या निकल के आ जा रहा है? आंसर निकल के आ जा रहा है। तो आप ध्यान दीजिएगा, निश्चित राशि में जो चीज़ें दे रहेगा उसको तुलना उससे, जिसको निकालना उससे गुना करा देंगे। तो निश्चित राशि में मेरा कितना जाए सात हज़ार रुपया हो जाता है, सात हज़ार रुपया हो जाता है, है ना। किस, है ना, कित, है ना, कितने रुपया का राशि, कितने रुपया का राशि तीन सही एक बटा तीन प्रतिशत वार्षिक दर से सात हजार रुपया हो जाएगा कितने समय में? तो पाँच वर्ष में बोला था। तो मैंने क्या किया, तीन पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत का मैंने फ्रैक्शन वैल्यू तोड़ दिया तो कितना आया? एक बटा तीस आया। ये आपका तीस क्या है बाबू? आपका मूलधन है। आपका एक क्या है मेरे मित्रों? आपका ब्याज है। तो एक साल में एक रुपया ब्याज, तो पाँच साल में कितना ब्याज हो जाएगा आपका? पाँच ब्याज हो जाएगा। तो पाँच रुपया ब्याज और तीस रुपया मूलधन, आपका मिश्रधन कितना हो जाएगा? पैंतीस हो जाएगा। लेकिन मिश्रधन दिले था कितना? सात हजार। अनुपात मिश्रधन कितना निकल के आ गया? पैंतीस। तो मिश्रधन के तुलना मिश्रधन से आपसे क्या निकालने के लिए पूछा है? मूलधन। आप मूलधन से गुना करा लीजिए, आपका मूलधन कितना आ गया मेरे मित्रों? छह हजार रुपया आ गया, जो आपका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। जो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो गया मेरे मित्रों? आपका बी हो गया बाबू। ऑप्शन नंबर क्या हो गया? बी हो गया। तो मैं उम्मीद करता हूं आप सारे लोग को बहुत ही बढ़िया से समझ में आ रहा होगा प्रश्न। हम लोग बढ़ते हैं सवाल संख्या फोर की ओर। वो सवाल संख्या चौथा है जो आपसे बोल रहा है, है ना, कि कोई धन वार्षिक ब्याज से तीस वर्षों में तीन गुना हो जाती है तो ब्याज की दर क्या होगा? कोई धन तीस वर्षों में तीन गुना, तीस वर्षों में तीन गुना, तीन गुना कहने का मतलब हो जाएगा मेरे मित्रों दो सौ परसेंट। तीन गुना कहने का मतलब कितना हो जाएगा आपका? दो सौ परसेंट हो जाएगा मेरे मित्रों। तो एक वर्ष में कितना हो जाएगा यही चीज तो निकालना है, तो यहाँ पे यहाँ कर सकते हैं दो सौ बटा आपको यहाँ पे कर लेंगे तीस, एक शून्य से एक शून्य खत्म हो जाएगा, यानी आपको हो जाएगा बीस बटा तीन। बीस बटा तीन कहने का मतलब हो जाएगा छः पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत वार्षिक दर से, छः पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत वार्षिक दर से जो आपका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा मेरे मित्रों। तो चलिए हम लोग देखते हैं सवाल संख्या पांचवा। सवाल संख्या पांचवा आप सारे लोग सीखिएगा, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा सवाल संख्या पांचवा पे।
देखिएगा सवाल संख्या पांचवा है जो आपसे कह रहा है, यदि समान वार्षिक दर से समान समय के लिए, यानी कि आपका बोल रहा है कि दर और समय दोनों आपस में क्या है मेरे मित्रों, आपका बराबर है। दर और समय आपका आपस में क्या है, बराबर है। उसके बाद हमसे बोल रहा है कि एक रुपया का साधारण ब्याज बाईस रुपया तथा बाईस रुपया का साधारण ब्याज जेड रुपया होता है, तो निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है, ध्यान दीजिएगा। तो आपका ब्याज बराबर आप सूत्र जानते हैं ना जी, एस आई बराबर आप सूत्र जानते हैं कि सर एस आई बराबर क्या होता है, मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा में क्या हो जाएगा आपका सौ हो जाएगा बाबू। फिर आपका एक फॉर्मूला और लिख लीजिए, मूलधन गुणे ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा क्या हो जाएगा बाबू, सौ हो जाएगा। और यहाँ पे मूलधन और दर दोनों आपस में, मूलधन और दर है ना, समय और, और आपका समय और आपका रेट दोनों आपस में क्या है मेरे मित्रों, बराबर है। अब इसी चीज को मैं आपको बताना चाह रहा हूं बाबू कि बताइएगा एक रुपया का साधारण ब्याज कितना प्राप्त होता है, बाईस रुपया हो जाता है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा बाबू, आर गुने टी और बट्टे में क्या हो जाएगा मेरे मित्रों, सौ हो जाएगा। अब देखिएगा बाईस रुपया का साधारण ब्याज जेड रुपया प्राप्त होता है, यहाँ हो जाएगा जेड, यहाँ हो जाएगा बाई और गुने में आर गुने टी और बटे में क्या हो जाएगा आपका सौ हो जाएगा। अब देखिएगा तिरछा तिरछी गुना कराइए तो यहाँ पे कितना हो जाएगा सौ बाई और बटा में क्या हो जाएगा एक्स गुने आर गुने टी बराबर में यहाँ गुना कराइएगा तो कितना हो जाएगा आपका सौ जेड हो जाएगा, वहाँ पे बाई गुने आर गुने टी। आप देख पा रहे होंगे यहाँ से कि आर टी से आर टी खत्म हो जाएगा मेरे मित्रों, इस सौ से सौ क्या हो जाएगा बाबू खत्म हो जाएगा। अब तिरछा तिरछी गुना करा लेंगे तो क्या हो जाएगा बाई स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा बाई स्क्वायर, अब बराबर में क्या हो जाएगा बाबू आपका एक्स जेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा एक्स जेड हो जाएगा, जो आपका क्वेश्चंस का मेरे मित्रों करेक्ट आंसर हुआ। जो आपका ऑप्शन नंबर देख पा रहे हैं कि आपका ऑप्शन नंबर कितना हो रहा है, आपका ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा मेरे मित्रों। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा बाबू, डी हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपने इस सवाल को समझ रखा होगा। हम लोग देखते हैं सवाल संख्या पाँच छठा, सवाल संख्या छठा देखेंगे क्या कह रहा है। सवाल संख्या छठा आप सारे लोग क्या कह रहा है देखिएगा। सवाल संख्या छठा बोल रहा है कितना धन, कितना धन पर एक्स प्रतिशत वार्षिक दर से एक्स वर्ष का साधारण ब्याज एक्स रुपया हो जाएगा, है ना। कितने धन पे, यानी हमसे धन पूछा है, यानी कि हमसे मूलधन पूछा है। मूलधन बराबर जो फॉर्मूला होता है जो क्या होता है एस आई गुणे क्या होता है बाबू आपका सौ होता है, और बटे में क्या हो जाएगा आपका दर गुणे क्या हो जाएगा आपका समय हो जाएगा। आप बताओ कितने रुपया का ब्याज प्राप्त होता है, एक रुपया का ब्याज प्राप्त होता है, गुणे में सौ हो जाएगा। किस प्रतिशत वार्षिक दर से, तो एक्स प्रतिशत वार्षिक दर से। समय भी कितना दे रखा है आपका एक्स वर्ष ही दे चुका है। अब यहाँ से देखिएगा ई एक्स एक्स खत्म हो जाएगा, यानी कि आपका जो आंसर निकल के आ जाएगा सौ बटा एक्स, जो आपका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे मित्रों। यानी आपका मूलधन कितना निकल के आ गया, सौ बटा एक्स निकल के आ गया। तो आपसे मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चंस आप लोग को कहीं भी दिक्कत नहीं होगा समझने में। तो चलिए हम लोग देखते हैं सवाल संख्या सातवां, आप सारे लोग ध्यान दीजिए। सवाल संख्या सातवां, सवाल संख्या सातवां क्या बोल रहा है ध्यान दीजिएगा।
सवाल संख्या सातवां बोल रहा है किसी धन पर सात पूर्णांक एक बटा टू परसेंट वार्षिक दर से पंद्रह माह का साधारण ब्याज तथा बारह पूर्णांक एक बटा टू परसेंट वार्षिक दर से आठ माह का साधारण ब्याज का अंतर कितना है? बत्तीस रुपया पचास पैसा है। तो धन क्या होगा? तो ध्यान देंगे किस धन पर है ना, सात पूर्णांक एक बटा टू परसेंट की वार्षिक दर से, तो सात पूर्णांक एक बटा टू परसेंट कहने का मतलब हो जाएगा कि आपको हो जाएगा बाबू पंद्रह बटा टू। कितने माह बोल रहा है, कितने माह बोल रहा है? पंद्रह माह बोल रहा है, तो पंद्रह माह का मतलब क्या हो जाएगा? पंद्रह बटा बारह, इधर प्रतिशत लगा लीजिए। चलिएगा, फिर बोल रहा है कि साढ़े बारह परसेंट की वार्षिक दर से, साढ़े बारह परसेंट के मतलब क्या हो जाएगा आपका चौबीस बटा क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। कितने माह तक चलेगा? आठ माह। आठ माह करने का मतलब हो जाएगा आठ बटा बारह, इधर लगा लीजिए प्रतिशत, है ना। तो साढ़े बारह परसेंट की दर से आठ माह के साधारण ब्याज का अंतर कितना दे रखा है आपको? बत्तीस रुपया पचास पैसा दे रखा है। बत्तीस रुपया कितना दे रखा है? पचास पैसा आपका अंतर दे चुका है, बत्तीस रुपया पचास पैसा, यानी कि ये दोनों ब्याज का जो अंतर है जो कितना दे रखा है? बत्तीस रुपया पचास पैसा जो रियल में दे रखा है। अब देखिएगा कि अनुपात में कितने का अंतर आता है, तो मैं देख पा रहा हूं कि सर पांच, तीन से पांच बार में कट रहा है, तीन से कितने बार में कट रहा है? चार बार में कट रहा है। मैं देख पा रहा हूं कि चार से दो बार में कटा, चार से तीन बार में कटा, यह दो से दो खत्म हो जाएगा। तो यहाँ कितना हो जाएगा? पंद्रह पचे पचहत्तर बटे में कितना हो जाएगा मेरे मित्रों? आठ हो जाएगा, आठ हो जाएगा। यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा मेरे मित्रों? चौबीस बटा कितना हो जाएगा? यहाँ पे तीन हो जाएगा। चौबीस बटा कितना हो जाएगा आपका? तीन हो जाएगा। और मैंने पचहत्तर बटा आठ माइनस में क्या हो जाएगा? चौबीस बटा तीन। क्योंकि ब्याज का अंतर ब्याज के अंतर से करेंगे, ब्याज का अंतर की तुलना ब्याज के अंतर से जिसको निकालना उससे गुना करा देंगे। तो मैं देख पा रहा हूं कि इसमें अंतर जो आ रहा है, जो कितने का आ रहा है बाबू आपका, इसमें अंतर आ रहा है पच्चीस बटा चौबीस का अंतर आ रहा है। कितने का आ रहा है ब्याज का अंतर? पच्चीस बटा चौबीस का अंतर आ रहा है। तो ब्याज का अंतर के तुलना ब्याज का अंतर के साथ क्या निकालने के लिए पूछा है? मूलधन निकालने के लिए पूछा है मेरे मित्रों। सौ से गुना करा दीजिए, दशमलव के अंक के बाद है, दो अंक के बाद है, तो यहाँ पे दो को शून्य बैठ जाएगा मेरे मित्रों। ये दो शून्य से आपका ये दो शून्य क्या हो जाएगा मेरे मित्रों? खत्म हो जाएगा। मैं देख पा रहा हूं कि सर ये 25 से ही कितने बार में कट जा रहा है, तो 130 बार में आपका कट जा रहा है। 130 में मैंने जब 24 से गुना करा पा रहा हूं तो मैं देख पा रहा हूं, मैं देख पा रहा हूं कि कितना हो जाएगा, इकतीस सौ बीस है जो आपका क्वेश्चंस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो आपका ऑप्शंस नंबर कितना हो जाएगा मेरे मित्रों, आपका ऑप्शंस नंबर हो जाएगा बाबू सी हो जाएगा। इकतीस सौ बीस आपका क्वेश्चंस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये सवाल आपने बहुत ही बेहतरीन ढंग से समझा होगा, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं रहा होगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं सवाल संख्या आठवां, आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा। आज बाबू लोग देखिएगा सवाल संख्या आठवां क्या बोल रहा है, किसी धन पर चार वर्ष का साधारण ब्याज उस धन का, उस धन का एक बटा पांच है, उस धन का एक बटा पांच है। तो जिस राशि के साथ का या से लगा रहता है उसे हर का संज्ञा दिया जाता है। किसका संज्ञा दिया जाता है? हर का संज्ञा जाता है। यानी कि उस धन का एक बटा पांच है, यानी कि बाबू मूलधन कितना हो जाएगा आपका पांच हो जाएगा, और ब्याज कितना हो जाएगा मेरे मित्रों, तो सर ब्याज आपका एक हो जाएगा।
है ना, क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। बोला था किसी धन का चार वर्षों का साधारण ब्याज उस धन का एक बटा पांच है तो ब्याज की वार्षिक दर क्या होगा, यानी हमसे दर पूछा है, दर पूछा है, दर पूछा है। तो मूलधन को सौ बनाओ पहले, जब तक मूलधन को सौ बनाओगे नहीं बनाओगे जब तक आपको समस्या का समाधान होने वाला नहीं है। तो मूलधन को सौ बनाने के लिए लगता है इसमें बीस से गुना कराना पड़ेगा, तो बीस पचे सौ, तो बीस से इसमें भी गुना कराना पड़ेगा, तो इधर हो जाएगा बीस। अब देखिएगा मेरे मित्रों, अब देखिएगा क्या बोला है सवाल, उसके बाद क्या बोला है कि चार वर्षों में हो गया था ना, तो इसमें चार से क्या करा दीजिए, भागा मार दीजिए, यानी कि पांच प्रतिशत आपका दर निकल के आ जाएगा। कितना निकल के आ जाएगा, पांच प्रतिशत है जो आपका क्वेश्चन का मेरे मित्रों करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिएगा हम लोग देखेंगे सवाल संख्या नौ में सीखेंगे सारे लोग। सवाल क्या कह रहा है आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा। सवाल संख्या नौवा है जो आपसे कह रहा है कि चार हजार को दो भागों में साधारण ब्याज पर दिया गया है, एक भाग आठ प्रतिशत वार्षिक दर से, दूसरे भाग दस प्रतिशत वार्षिक दर से। यदि कुल वार्षिक ब्याज तीन सौ बावन रुपया है तो आठ परसेंट की दर पर है ना कितना धन दिया गया था, है ना, यही बात हमसे पूछा है। तो ध्यान देंगे चार हजार को दो भागों में बांटा है, एक को भागा बांटा था आठ परसेंट की वार्षिक दर से, दूसरे भाग में उसको बांटा था दस परसेंट की वार्षिक दर से। बात समझ में आ रहा है? और उसको कुल कुल वार्षिक ब्याज कितना था, तीन सौ बावन रुपया था। कुल वार्षिक ब्याज कितना था मेरे मित्रों, तीन सौ बावन रुपया था। और चार हजार को ना दो भागों में बांटा था, एक भाग को बांटा था आठ परसेंट। आठ परसेंट कहने का मतलब हो जाएगा कितना हो जाएगा, ये दो अंक के बाद दशमलव तो एक परसेंट, तो एक परसेंट आपका चालीस, तो आठ परसेंट कितना हो जाएगा, आठ चौके बत्तीस, यानी कि तीन सौ बीस हो जाएगा मेरे मित्रों, सॉरी है ना, आठ चौके बत्तीस यानी तीन सौ बीस हो जाएगा। और दूसरे भाग को बांटा था दस परसेंट की वार्षिक दर से, तो एक अंक के बाद दशमलव तो दस परसेंट, तो दस परसेंट का मतलब यहाँ पे कितना हो जाएगा मेरे मित्रों, चार सौ हो जाएगा। अब इसी को एलिगेशन लगा लीजिए, इसी को क्या लगा लीजिए, एलिगेशन लगा लीजिए। आप बताए बाबू चार सौ में से तीन सौ बावन चला जाएगा, कितना बच पाएगा, यहाँ पे अड़तालीस बच पाएगा। और यहाँ पे मैं देख पा रहा हूं कि मतलब तीन सौ बीस है ना, यहाँ पे देखिएगा कि तीन सौ बावन में से तीन सौ बीस चला जाएगा, कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा यहाँ पे आपका हो जाएगा, तो ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा आपका बत्तीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। अब मैं देख पा रहा हूं कि सोलतिया अड़तालीस और सोलह दूनी बत्तीस, टोटल कितने भाग, टोटल कितना रुपया बांटा था, चार हजार बांटा था, लेकिन टोटल बांटा है कितना, पांच बांटा है। तो आठ प्रतिशत की है ना, आठ प्रतिशत वार्षिक दर से कितना धन दिया गया था, तो आठ प्रतिशत वार्षिक दर से, तो आठ प्रतिशत वाला रेशियो कहाँ है, यहाँ है तीन, तो इससे गुना करा लीजिए। मैं देख पा रहा हूं कि ये आपको कट रहा है आठ सौ बार में, और अठती आई कितना हो जाएगा आपका चौबीस सौ है, जो आपका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो गया। यानी कि आठ परसेंट की दर पर कितना दिया था, चौबीस सौ रुपया दिया था। आठ परसेंट की दर पर कितना दिया था, चौबीस सौ रुपया दिया था। तो क्या आप सारे लोग को समझ में आ गया? मैं उम्मीद करता हूं आप सारे लोग को बहुत ही बेहतरीन ढंग से समझ में आया होगा। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं सवाल संख्या नौ दस की ओर। क्या कह रहा है आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा। संख्या दस क्या कह रहा है देखिएगा बाबू, सवाल संख्या दस आप जो बोला पांच हजार रुपया का साधारण ब्याज एक निश्चित दर पर तथा चार हजार इसी दर से, चार हजार इसी दर से है ना, चार हजार इसी दर से एक परसेंट अधिक वार्षिक दर पर उधार दिए गए। यदि चार वर्ष में दोनों का साधारण ब्याज समान हो तो पहला धन किस वार्षिक दर पर दिया गया था? पहला धन किस वार्षिक दर पर दिया गया था, यानी हमसे दर पूछा है कि पहला धन किस वार्षिक दर पर दिया गया था। तो यहाँ पे हम लोग दोनों का मतलब बोल रहा है कि समय समान है, पांच हजार रुपया दिया गया था, मान लेते हैं आर परसेंट की वार्षिक दर से कितने वर्ष के लिए, चार वर्ष के लिए, बटे में क्या हो जाएगा आपका सौ हो जाएगा, ठीक है। फिर आपको चार हजार रुपया दिया गया था और दर को क्या किया, एक परसेंट बढ़ा दिया, यानी कि आर प्लस क्या हो गया आपका यहाँ पे वन हो गया। और कितने वर्ष के लिए दिया था, चार वर्ष के लिए, बटे में क्या हो जाएगा मेरे बाबू, सौ हो जाएगा, ठीक है। अब देख पा रहे हैं यहाँ पे कि ये सौ से ये सौ क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, ये चार से चार भी क्या हो जाएगा आपका, खत्म हो जाएगा, ये तीन शून्य से ये तीन शून्य भी आपका क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे कितना आ जाएगा, फाइव आर आ गया है। अब यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पे कितना हो जाएगा, फोर आर प्लस में कितना हो जाएगा आपका, फोर हो जाएगा। तो यहाँ से जो आर का मान जो निकल के आ रहा है, कितना निकल के आ गया, चार प्रतिशत, चार प्रतिशत। जो पहला ब्याज लिया था, जो कितने प्रतिशत की वार्षिक दर से लिया था बाबू, आपका चार प्रतिशत की वार्षिक दर से लिया था। जो आपका क्वेश्चंस का क्या हो गया मेरे प्यारे दुलारे विद्यार्थी, आपका क्वेश्चंस का आंसर निकल के आ गया। तो मैं उम्मीद करता हूं कि दस नंबर सवाल आप बहुत ही बेहतरीन ढंग से सीखा होगा। अब हम लोग देखते हैं सवाल संख्या ग्यारह, आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा, पता नहीं है। तो यहाँ पे मैंने मान लिया पी, और तीन वर्ष में आर प्रतिशत की वार्षिक दर से कितना हो जाता है आपको, चार हजार पच्चीस हो जाता है। एक बात बताइए, मूलधन यहाँ पे क्या हो जाएगा, ब्याज, आपका मूलधन प्लस ब्याज क्या हो जाएगा, मिश्रधन, तो मिश्रधन की तुलना मिश्रधन से। फिर बोल रहा है कि छह वर्ष में आर प्रतिशत की वार्षिक दर से कितना आता है, तो सर पैंतालीस सौ पचास रुपया हो जाता है। अब देखिएगा यहाँ से यहाँ यहाँ माइनस लगा लीजिए, तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा मेरे दोस्तों, कट जाएगा। यहाँ पे क्या बच जाएगा, माइनस थ्री आर परसेंट बच जाएगा, और माइनस थ्री आर परसेंट बराबर आपका कितना हो जाएगा, घटाइएगा तो, तो यहाँ पे घटा के देखिएगा तो यहाँ पे आ रहा है पाँच सौ पच्चीस रुपया, कितना आ रहा है पाँच सौ पच्चीस रुपया। तो हाँ माइनस पाँच सौ पच्चीस तो माइनस से माइनस खत्म हो जाएगा, यानी कि तीन वर्ष का जो ब्याज है जो कितना है पाँच सौ पच्चीस रुपया है। यानी कि देखिएगा इतना बराबर कितना है आपको पाँच सौ पच्चीस रुपया यहाँ पे ब्याज है, है ना। तो यहाँ पे आप रख दीजिए, कितना रख दीजिए पाँच सौ पच्चीस आप यहाँ पे क्या कर दीजिए, रख दीजिए। तो पाँच सौ पच्चीस आप यहाँ पे रख दीजिए बाबू, तो पाँच सौ पच्चीस ई पटी कोची में प्लस में, तो ई पटी कोची में चल जाएगा आपका माइनस में चल जाएगा, किसमें चल जाएगा माइनस में चल जाएगा। तो आपका जो मूलधन निकल के आ जाएगा जो कितना आ जाएगा बाबू, आपका मूलधन पैंतीस सौ निकल के आ जाएगा, मूलधन पैंतीस सौ निकल के आ जाएगा। और आपका ब्याज कितना हो जाएगा बाबू, आपका ब्याज कितना हो जाएगा, आपका एस आई कितना हो जाएगा, तो सर एस आई हो जाएगा पाँच सौ पच्चीस हो गया है।
आपको निकालना क्या है, दर निकालना है ना। तो जब आपका प्रिंसिपल और एस आई का रेशियो निकल जाता है तो आपका दर निकालना बहुत आसान हो जाता है। दर निकालना क्या हो जाता है, आपको बहुत ही आसान हो जाता है। तो आपका यहाँ पे प्रिंसिपल कितना हो जाएगा आपका, देखिएगा आप यहाँ से पैंतीस से लग रहा है मेरे दोस्तों कि आपको पंद्रह बार में कट जा रहा है। पंद्रह बार में क्या हो गया, कट गया है। पंद्रह बार में क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो आपका मूलधन कितना हो जाएगा, इधर सौ हो जाएगा, और आपका एस आई कितना निकल के आ गया है, पंद्रह। तो कितने साल का निकल के आ गया पंद्रह, तो तीन वर्ष के लिए हमको दर चाहिए, तो इसमें क्या करेंगे, तीन से भाग मार देंगे। तो आपका तीन से भाग मार देंगे तो आपका कितना निकल के आ जाएगा, पांच परसेंट आपका रेट निकल के आ जाएगा मेरे मित्रों। पांच परसेंट आपका क्या निकल के आ गया बाबू, रेट निकल के आ गया, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपने ग्यारह नंबर सवाल को समझ लिया होगा। देखिएगा ये आपका डिटेल्स में कंसेप्ट था, अब मैं ऐसे नहीं बताने वाला हूं, अब आपको मैंने बिल्कुल आपको शॉर्ट में बताने वाला हूं मेरे मित्रों। तो चलिएगा ध्यान देंगे सवाल संख्या बारह पे क्या कर रहा है, सारे लोग ध्यान दीजिएगा। संख्या बारह देखिएगा, सवाल संख्या बारह क्या कह रहा है, किसी धन का साधारण ब्याज एक निश्चित दर से तीन वर्षों में मिश्रधन तेईस सौ रुपया हो जाता है। तीन वर्षों में कितना हो जाता है, तो तीन वर्षों में हो जाता है तेईस सौ, तेईस सौ। और पांच वर्षों में कितना हो जाता है बाबू, पांच वर्ष का मिश्रधन कितना हो जाता है, पच्चीस सौ। पांच वर्ष का कितना हो जाता है आपका, पच्चीस सौ हो जाता है। आप ध्यान दीजिएगा, तो हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछा क्या है कि मूलधन कितना होगा। तो अब यहाँ पे आप बताइए बाबू कि यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा दो वर्ष, और दो वर्ष बराबर कितना हो जाएगा आपका दो सौ। तो एक वर्ष का कितना निकल के आ जाएगा, तो सर एक वर्ष का निकल के आ जाएगा कितना, सौ रुपया निकल के आ जाएगा। तो एक वर्ष में सौ निकल के आ जाएगा, तो तीन वर्ष में कितना हो जाएगा, तीन सौ रुपया ब्याज हो जाएगा। तो तीन सौ रुपया ब्याज हो जाएगा, तो तेईस सौ मिश्रधन में से तीन सौ रुपया ब्याज घट जाएगा, यानी मूलधन आपका कितना निकल जाएगा बाबू, दो हजार निकल जाएगा, जो आपका क्वेश्चंस का करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे मित्रों। क्वेश्चंस का क्या हो जाएगा, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं आप सारे लोग इस चीज को बहुत ही बेहतरीन तरीका से समझ लिया होगा। तो चलिएगा हम लोग बढ़ेंगे आगे, सवाल संख्या तेरह देखेंगे। सवाल संख्या तेरह हमसे क्या कह रहा है। अरे भाई देखो जरा सवाल संख्या तेरह कितना आसान क्वेश्चन है। बोल रहा है साधारण ब्याज के किसी धन पर दो वर्षों का मिश्रधन सात सौ बीस रुपया है। दो वर्ष का मिश्रधन कितना है, सात सौ बीस रुपया है। चीजें समझ में आया। उसके बाद हमसे क्या बोला है कि पांच, अगले पांच साल के बाद, अगले पांच साल के बाद तो दो साल और पांच साल कितना हो जाएगा आपका सात साल, और सात साल का आपका मिश्रधन कितना हो जाएगा आपको दस सौ बीस रुपया हो जाता है, दस सौ बीस रुपया हो जाता है। तो हमसे क्या पूछा है कि वह धन कितना होगा, वह धन कितना होगा। अब देखिएगा यहाँ पे कितने का अंतर आ रहा है, पांच का अंतर आ रहा है, लेकिन अंतर आ रहा है यहाँ पे कितने का बाबू, तो देख रहा है कि यहाँ पे अंतर आ रहा है आपको कितने का अंतर आ रहा है तो आप घटा लीजिएगा तो आपको 300 का अंतर आ रहा है। तो पांच वर्ष बराबर आपका 300, तो एक वर्ष बराबर कितना हो जाएगा आपका, तो एक वर्ष बराबर हो जाएगा आपका 60 हो जाएगा। एक वर्ष बराबर कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा। तो एक वर्ष का जो आपका ब्याज है जो कितना है बाबू, 60 है, तो दो वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा, इसमें 60 से गुना करा लीजिए, तो दो वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा मेरे मित्रों, 120 रुपया हो जाएगा। तो मिसर्धन कितना है, 720 रुपया है और ब्याज कितना है, 120 रुपया है, यानी कि मतलब 720 में से 120 चला जाएगा तो आपका मूलधन कितना निकल जाएगा, तो मूलधन है जो कितना निकल जाएगा आपका 600 निकल जाएगा मेरे मित्रों। मूलधन कितना निकल जाएगा, 600 निकल जाएगा, जो आपका क्वेश्चन का आंसर हुआ मेरे प्यारे दुलारे विद्यार्थी। ठीक है, तो चलिए बाबू हम लोग देखते हैं सवाल संख्या 14। आप सारे लोग ध्यान देंगे सवाल संख्या 14 क्या कह रहा है। पे आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा कि सवाल संख्या 14 हमसे क्या कह रहा है। देखिएगा सवाल संख्या 14 बोल रहा है कि साधारण ब्याज किसे किसी धन का पांच वर्षों में मिसर्धन, साधारण ब्याज के है ना, साधारण ब्याज के किसी धन से पांच वर्षों का मिसर्धन। देखिएगा पांच वर्ष का जो मिसर्धन है जो कितना हो जाता है बाबू, पांच वर्षों का मिसर्धन हो जाता है नौ हजार आठ सौ हो जाता है। नौ हजार कितना हो जाता है, आठ हो जाता है। और उसके बाद हमसे सवाल खड़ा है है ना कि आठ वर्षों का मिसर्धन, आठ वर्षों का मिसर्धन है जो कितना हो जाता है, बारह हजार कितना आपको दे रखा है, बारह हजार पांच हो जाता है, बारह हजार पांच हो जाता है। अब देखिएगा पांच में से आपका आठ में से पांच चला जाएगा, कितना बचेगा, तीन वर्ष। और तीन वर्ष में आपका देखिएगा इसको घटाइएगा, बारह हजार पांच में से आपको बारह हजार पांच में से आप नौ हजार आठ को घटा घटाइएगा तो आपको जो घट के आ जाएगा तो कितना आ जाएगा, बाईस सौ पांच आ जाएगा, है ना। बाईस सौ कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा। तीन वर्ष में बाईस सौ पांच रुपया का ब्याज, तो एक वर्ष में कितना का आ जाएगा आप निकाल लीजिए, एक वर्ष का निकाल लीजिए तो बताइए सत्या इक्कीस, यहाँ पे बच गया आपको दस, फिर तीन तिहाई नौ और तीन पचे पंद्रह, यानी कितना निकल के आ गया आपको सात सौ पैंतीस निकल के आ गया। सात सौ क्या निकल के आ गया, पैंतीस रुपया निकल के आ गया एक वर्ष का ब्याज। तो एक वर्ष का ब्याज सात सौ पैंतीस रुपया है, तो आप बताओ मेरे प्यारे दुलारे विद्यार्थी की पांच वर्ष का ब्याज कितना होगा, तो इसमें पांच से गुना करा लीजिए। तो पांच से गुना करा लेंगे तो पच पचे पच्चीस की पांच हाथ में रहा दो, पैंतीस पंद्रह, पंद्रह दो कितना हो जाएगा आपका सत्रह के साथ हाथ में रहा एक, है ना, सात पचे पैंतीस, पैंतीस है कितना हो जाएगा छत्तीस, तो पांच वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा तीन हजार छह सौ पचहत्तर रुपया हो जाएगा। तो पांच वर्ष का ब्याज इतना हो जाएगा, कितना हो जाएगा आपका तीन हजार सात सौ पचहत्तर में से आप कितना को घटा लीजिए, है ना, अंठा अंठानवे सौ को घटा लीजिए तो आपका क्या निकल के आ जाएगा, आपका क्या निकल के आ जाएगा, मूलधन निकल के आ जाएगा। हाँ, अब एक वर्ष का ब्याज कितना था? 735, तो इसमें गुना करा लेते हैं 735 में 8 से, तो कितना वर्ष का ब्याज निकल के आता? 8 वर्ष का ब्याज निकल के आ जाता। तो क्या कर लेते, 8 वर्ष के ब्याज में से ये आपका मिश्रधन घटा लेते तो आपका मूलधन निकल जाता। ठीक है, तो आप जो जोन से बनाना चाहेंगे उससे आपका प्रश्न हल हो जाएगा मेरे प्यारे द्वारा विद्यार्थी, कहीं किसी को दिक्कत नहीं होने वाला है। अब चीजों को समझिएगा। तो अब तो यहां से मैंने पांच से गुना कर लेता, पांच साल का ब्याज कितना हो जाएगा आपका छत्तीस सौ पचहत्तर रुपया, छत्तीस सौ पचहत्तर रुपया। मिश्रधन कितना है बाबू? अंठानवे सौ है। तो अंठानवे सौ में से आप क्या करा लीजिए, छत्तीस सौ पचहत्तर को घटा लीजिए तो आपका मूलधन निकल के आ जाएगा। तो मूलधन कितना आएगा, दस में से पांच गया पांच, नौ में से सात गया आपका दो हो जाएगा, और यहाँ पे सात में से छह हो जाएगा एक हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा नौ में से तीन गया छह, यानी कि इकसठ सौ पच्चीस रुपया निकल के आ गया आपका। क्या निकल के आ गया बाबू? मूलधन निकल के आ गया, ये मूलधन हो गया। हमसे पूछा है दर पूछा है, तो दर बराबर फॉर्मूला जानते हैं क्या होता है? दर बराबर फॉर्मूला जानते हैं क्या होता है कि एस आई गुने सौ है ना, मूलधन गुने दर गुने मूलधन गुने क्या हो जाएगा आपका समय हो जाएगा। मूलधन अभी देखिए एस आई कितना हो जाएगा आपका बाबू, आपका तीन हजार छह सौ पचहत्तर और गुने में क्या हो जाएगा सौ हो जाएगा। अब देखिएगा इधर आ जाइए, आपका मूलधन कितना हो जाएगा इकसठ सौ पच्चीस और आपका देखिएगा आपका समय कितना हो जाएगा, आपका समय कितना दे रखा है आपका तीन पांच वर्ष का ब्याज है ना, गुने में क्या हो जाएगा आपका पांच। जब इस चीज को पूरे का कैलकुलेशन करिएगा तो आपका बारह प्रतिशत निकल के आ जा रहा है। क्या निकल के आ जाएगा? बारह प्रतिशत आपका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे विद्यार्थी। जो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा मेरे दोस्तों, डी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा मेरे दोस्तों, डी हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं आप सारे लोग से कि ये चीजें आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आया होगा। तो चलिए हम लोग देखेंगे सवाल संख्या पंद्रह। आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा कि सवाल संख्या पंद्रह क्या कह रहा है। क्या पंद्रह देखिएगा आप सारे लोग कि सवाल संख्या पंद्रह क्या कह रहा है। देखिए सवाल संख्या पंद्रह है जो आपसे कह रहा है कि एक व्यक्ति छह वर्ष दस वर्ष तथा बारह वर्ष के लिए साधारण ब्याज क्रमशः दस परसेंट, बारह परसेंट तथा पंद्रह परसेंट पे धन लगाता है। यदि तीन वर्ष के बाद प्रत्येक स्कीम में बराबर ब्याज मिलता है, बाबू यहाँ पे मिश्रधन लिखल है आपका बुक में, वहां पे ब्याज कर लीजिएगा काट के, है ना, बराबर ब्याज मिलता है तो मूलधन का अनुपात क्या होगा। तो देखिएगा तीन ब्याज आपस में बराबर है तो तीन को मूलधन का रेशियो लिखेंगे पी वन पी टू अनुपात में क्या हो जाएगा पी थ्री, और हमको देखिएगा ब्याज पूछा है तो क्या हो जाएगा <clears throat> दर गुने समय, तो ये आर वन टी वन अनुपात वन बटा यहाँ पे हो जाएगा R two T two, one बटा यहाँ हो जाएगा आर थ्री टी थ्री। अब चीजों को समझिएगा, वन बटा कितना बोला है, है ना, तो अब इस चीजों को समझिएगा क्या बोला था। अब हम लोग छह वर्ष के लिए दस परसेंट के दर से था तो कितना हो जाएगा आपका यहाँ पे दस छक्का साठ हो जाएगा। यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे आ जाइए। फिर क्या बोला है कि दस वर्ष में आपका कितना था बारह परसेंट की वार्षिक दर से, तो बारह दहा को बीस से यहाँ कितना हो जाएगा एक सौ बीस हो जाएगा। फिर यहाँ पे आ जाइए, फिर यहाँ पे आ जाइए। फिर बोला है, क्या बोला है, फिर बारह वर्ष के लिए आपका पंद्रह परसेंट वार्षिक दर से, तो बारह पंद्रह कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी हो जाएगा। अब इस चीज को लगता है कि सर कट रहा है, है ना, कट रहा है, कितना से कट रहा है आपका सर, ये आपका कट रहा है साठ से कट रहा है, तो साठ से कटेगा तो कितना हो जाएगा एक बटा टू अनुपात एक, एक बटा एक, साठ इकाई साठ, और साठ दूनी एक सौ बीस, और साठ तिया अस्सी से, ठीक है। तो मैंने आपको बताया है कि जब कभी भी रेशियो भिन्न के रूप में हो तो हर एलसीएम लेकर अनुपात को प्रकट करते हैं। तो एलसीएम कितना हो जाएगा मेरे दोस्तों, तो सर एलसीएम हो जाएगा छः, तो एक के बार छह बार तो यहाँ पे हो जाएगा छः, द्वितीय छः तो यहाँ हो जाएगा तीन, और तीन दूनी छः यहाँ पे हो जाएगा दो। आप बताओ जो मूलधन का आपका रेशियो निकल के आया कितना आ गया, छह अनुपात तीन अनुपात दो निकल के आ गया मूलधन के रेशियो, छह अनुपात तीन अनुपात दो निकल के आ गया बाबू। जो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर डी हो गया मेरे मित्रों। ऑप्शन नंबर क्या हो गया बाबू, डी हो गया, ठीक है। तो जब भी इस तरह के सवाल हो तो आप क्या करिएगा, मूलधन जब ब्याज बराबर हो और मूलधन का रेशियो लिखना हो तो क्या कीजिएगा, वन बटा आर वन टी वन अनुपात वन बटा are to T to अनुपात वन बटा आर थ्री टी थ्री, है ना। आप बताओ एक बटा मतलब छह वर्ष के लिए कैसे था, दस परसेंट के वार्षिक दर से, है ना, छह वर्ष के लिए दस परसेंट वार्षिक दर से, तो क्या हो जाएगा दस छक्का साठ। यहाँ पे बोला है कि बारह वर्ष के लिए दस परसेंट वार्षिक दर से, है ना, बारह बारह वर्ष न था जी, सॉरी। अगला क्या बोला था, दस वर्ष में बारह प्रतिशत वार्षिक दर से, दस वर्ष में बारह प्रतिशत वार्षिक दर से, तो कितना हो जाएगा आपको एक सौ बीस हो जाएगा। फिर अगला क्या बोला है, है ना, फिर अगला आपको क्या बोला है, अगला स्टेप बारह वर्ष के लिए पंद्रह प्रतिशत वार्षिक दर से, तो कितना हो जाएगा आपका एक सौ अस्सी। रेशियो कटता है तो मैंने काट लिया है, साठ से कट रहा था एक बार में, साठ से दो बार में, साठ से तीन बार में। मैंने आपको बताया है जब कभी भी रेशियो भिन्न के रूप में हो तो हर कैल्शियम लेकर अनुपात प्रकट करते हैं, हर कैल्शियम लेकर मैंने अनुपात प्रकट कर लिया। तो चीजें आपसे मैं उम्मीद करता हूं कि ये चीजें बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। आगे आ जाइए, सवाल संख्या सोलह पे ध्यान दीजिएगा। सवाल संख्या सोलह आप क्या कह रहा है, आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा। क्या रहा है सवाल संख्या सोलह, देखिएगा। सवाल संख्या सोलह बोल रहा है कि एक समूह को ज्ञात कीजिए, यानी दर आठ परसेंट से सात सही तीन बटा चार प्रतिशत होने पर उसके वार्षिक आय में इकसठ रुपया पचास पैसे की कमी आ जाता है। इकसठ रुपया इकसठ रुपया पचास पैसे की कमी आ जाता है मेरे मित्रों, इकसठ रुपया पचास पैसे की कमी आ गया है, इकसठ रुपया पचास पैसे की कमी आ गया। कब? जब पहले कैसे था बाबू आपको आठ प्रतिशत वार्षिक दर से था, क्या था आठ प्रतिशत वार्षिक दर से, जो कैसे हो गया घटकर, कैसे हो गया घटकर, तो इसी चीज को तो हमको समझना है। सात सही तीन बटा चार प्रतिशत आ गया है, है ना, तब इतने इकसठ रुपया पचास पैसे के ब्याज में कमी आ गया। लेकिन देख रहे हैं कि ब्याज में यहाँ पे कमी कितने का आ रहा है, तो मैं यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि ब्याज की कमी आ रहा है, देखिएगा सच्चो अट्ठाईस अट्ठाईस से दो कितना हो जाएगा आपका, अट्ठाईस से तीन कितना हो जाएगा आपका इकतीस हो जाएगा। तो आठ चौके बत्तीस यानी कि एक बटा यहाँ पे चार की कमी आ रहा है। तो ब्याज की कमी के तुलना ब्याज के कमी के साथ मूलधन निकालना है मेरे मित्रों, सौ से आप गुना करा लीजिए। बताइए दशमलव दो अंक के बाद तो यहाँ पे दो गो शून्य, ये दो शून्य से दो शून्य खत्म हो जाएगा। अब देखिएगा जब यहाँ पे मैं गुना करा रहा हूँ कि इकसठ पचास गुने कितना हो जाएगा आपका चार हो जाएगा। देखिए आपका क्वेश्चन का आंसर क्या निकल के आ जाएगा, ज़ीरो, पांच चौ बीस की जीरो, हाथ में रहा दो, चार अदू कितना हो जाएगा छह, और छह चौके चौबीस, यानी कि चौबीस हजार छह सौ आपका क्वेश्चन का बाबू आंसर हो जाएगा। जो आपका ऑप्शन नंबर कितना हो जाने वाला है, आपको ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा आपका सी हो जाएगा मेरे मित्रों। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सवाल बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आया होगा। आ जाइए सवाल संख्या सत्रह पे। जो सवाल संख्या सत्रह आपसे क्या कर रहा है आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा। देखिएगा सवाल संख्या सत्रह, आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा। सवाल संख्या सत्रह क्या कर रहा है, किसी धन पर चार प्रतिशत वार्षिक दर से आठ माह का साधारण ब्याज, चार प्रतिशत वार्षिक दर से आठ माह का मतलब आठ बटा बारह। चलेगा, आगे पढ़िएगा, आगे पढ़िएगा, आगे क्या बोल रहा है आप सारे लोग ध्यान दीजिएगा। पांच प्रतिशत वार्षिक दर से पंद्रह माह के, तो पांच प्रतिशत के वार्षिक दर से पंद्रह माह का मतलब क्या हो जाएगा पंद्रह बटा बारह, है ना। उसके बाद हमसे क्या बोला है, कितने का अंतर है, एक सौ उनतीस रुपया का अंतर है, एक सौ उनतीस रुपया का अंतर है। आपसे मूलधन ज्ञात करने के लिए बोल रहा है, लेकिन इस ब्याज में अंतर कितने का हो जाता है इसी को हमको तो समझना है। मैं देख पा रहा हूं कि मतलब चार से दो बार में, चार से तीन बार में, चार दुनिया कितना हो जाएगा आठ बटा तीन हो जाएगा मेरे मित्रों। मैं देख पा रहा हूं तीन से पांच बार में, तीन से चार बार में, यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका पच्चीस बटा चार हो जाएगा, है ना। तो मैं क्या करूंगा बाबू कि पच्चीस बटा चार में से आठ बटा तीन को यहाँ पे घटा लीजिए, तो पच्चीस बटा चार और माइनस में आठ बटा तीन हो जाएगा मेरे मित्रों। अब देखिए बाबू आपका एलसीएम कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, चार तिया बारह, पच्चीस पचहत्तर, तीन चौके बारह, तीन चौके कितना हो जाएगा आपका बारह हो जाएगा, तो आठ चौके कितना हो जाएगा बत्तीस हो जाएगा। मैं यहाँ पे देख रहा हूं कि आ रहा है आपका तैतालीस बटा बारह, तैतालीस बटा बारह का अंतर आ रहा है। तो अंतर के तुलना अंतर से मूलधन निकालने के लिए पूछ रहा है मेरे मित्रों, सौ से गुना करा लीजिए। अब मैं देख पा रहा हूं कि तैतालीस से तीन बार में कट जाएगा और बारह तिया छत्तीस, छत्तीस में सौ से गुना करा देंगे आपका छत्तीस सौ आपका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे मित्रों। जो आपका ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा मेरे मित्रों, आपका ऑप्शन नंबर बाबू, आपका ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मेरे मित्रों, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो आज तक यहीं तक, फिर हम लोग बढ़ेंगे, फिर हम लोग देखेंगे कल से अगले नंबर प्रश्न, ठीक है। थैंक यू फ्रेंड्स, बाय, फिर हम लोग मिलते हैं कल।